नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि sumo l छह सौ पचास tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, sumo l छह सौ पचास tablet को कैसे लेना चाहिए और sumo l छह सौ पचास tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि sumo l छह सौ पचास tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में sumo l छह सौ पचास tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। sumo l छह सौ पचास एक ब्रांड नेम है। sumo l छह सौ पचास tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पैरासिटामोल होता है। sumo l छह सौ पचास tablet का उपयोग हल्के दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। sumo l छह सौ पचास tablet का उपयोग बुखार होने पर, सिरदर्द होने पर, मांसपेशियों में दर्द होने पर, जोड़ों में दर्द होने पर, दांतों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द, माइग्रेन के दर्द और गले के दर्द आदि कंडीशंस में sumo l छह सौ पचास tablet का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo l छह सौ पचास tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे sumo l छह सौ पचास tablet दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में sumo l छह सौ पचास tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन ज्यादा खुराक में sumo l छह सौ पचास tablet को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको sumo l छह सौ पचास tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo l छह सौ पचास tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। sumo l छह सौ पचास tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। बुखार होने पर बारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर sumo l छह सौ पचास एम जी tablet को दिन में तीन से लेकर चार बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन sumo l छह सौ पचास tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको sumo l छह सौ पचास tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo l छह सौ पचास tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में sumo l छह सौ पचास tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति को किडनी या लिवर की कोई बीमारी है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में sumo l छह सौ पचास tablet की खुराक घटानी पड़ सकती है।
लगातार दस दिन से अधिक sumo l छह सौ पचास tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना sumo l छह सौ पचास tablet को लगातार दस दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को sumo l छह सौ पचास tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे पैरासिटामोल आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को sumo l छह सौ पचास tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं sumo l छह सौ पचास tablet को ले सकती है या नहीं। वैसे sumo l छह सौ पचास tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी sumo l छह सौ पचास tablet का सेवन करना सुरक्षित है। लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को sumo l छह सौ पचास tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को sumo l छह सौ पचास tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका sumo l छह सौ पचास tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।